Hi, welcome to my channel G dot learning. हम लोग आजकल जो हमारा सेशन चल रहा है उसमें हम लोग बात कर रहे हैं जी डॉक्स की, कि कैसे हम डॉक्स खोल सकते हैं अपने ड्राइव में जाकर और उसमें कैसे हम वर्क कर सकते हैं। इससे पहले वाले सेशन में मैंने आप लोगों के सामने कि कैसे हम डॉक्स खोल सकते हैं और ये जो ड्राइव में उसके जो डिफरेंट टेम्पलेट्स हैं उनको हम के, कितने टाइप से यूज़ कर सकते हैं। हम अपने रिज्यूमे बना सकते हैं, कवर लेटर बना सकते हैं, अपने प्रेजेंटेशंस उसमें बना सकते हैं। ये सब हम लोगों ने देखा कैसे जो टेम्पलेट्स हैं। आज से अब जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो अब हमारा आएगा कि कैसे अब हम एक प्लेन गूगल डॉक खोलकर उसमें हम अपना कंटेंट डेवलप कर सकते हैं। तो हम अपना गूगल डॉक कैसे खोल सकते हैं, इसको सबसे पहले हम देखते हैं। तो हमारा हमारा जो ये गूगल पेज है इसके थ्रू हम लोगों ने देखा था कि कैसे हम जब ये नाइन डॉट्स पर क्लिक करते हैं तो हम ड्राइव में जाकर अपना खोल सकते हैं गूगल डॉक्स। और इसका दूसरे और मेथड भी है गूगल डॉक्स खोलने के, जिनको हम और थोड़ा एक्सप्लोर करते हैं आज। तो ये जो हमने ये जो नाइन डॉट्स जब हमने क्लिक करी और इसमें जब हम थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तब भी हम देखेंगे हमें यहाँ पर भी गूगल डॉक अवेलेबल है। तो एक ये और मेथड हो गया गूगल डॉक्स खोलने के लिए। दूसरा जो मेथड है कि अगर आप अपना गूगल, जैसे आपने ये नाइन डॉट्स पर क्लिक नहीं करा, आप यहाँ पर ये जो आपका ओमनी बॉक्स है उसमें अगर आप टाइप करें डॉक्स डॉट गूगल डॉट कॉम, तो देखिए जब हम इसको क्लिक करेंगे तब भी हमारा ये जो है गूगल डॉक्स यहाँ पर देखिए खुल रहा है। तो इस टाइप से हम देखते हैं कि हमें गूगल डॉक्स ऐसे भी मिल सकते हैं। तो ये हमने देखा कैसे डिफरेंट टाइप से हम गूगल डॉक्स अपने खोल सकते हैं। अब हम लोग चलते हैं अपना एक, मैंने एक आ, एक प्रेजेंटेशन के लिए एक सेशन अपना एक बनाया हुआ है डॉक्स पे बने, इसको अभी ये ओपन हो रहा है और इसको हम देखते हैं कि कैसे अब हम इस पर काम करते हैं। तो ये हमारा एक गूगल डॉक खुला हुआ है और ये जहाँ देखिए हमने अब मैंने इसमें कुछ एक प्रेजेंटेशन अपना बना रखा है। एक हम ये भी देखते हैं कि जैसे गूगल डॉक है तो हमारा प्लेन भी अगर हम एक अपना ओपन करके देखें तो ब्लैंक है ये हमारा, तो ये मैं ओपन कर रही हूँ और यहाँ आप देखें कि अब मैं यहाँ पर ये मेरे पास जैसे एक प्लेन पेज है, ये इस टाइप से मेरे सामने एक हाईलाइट हो गया। और यहाँ पे आप ये ऊपर देखें left hand side untitled document, तो ये जो आप जब भी हम कोई अपना डॉक्स बनाते हैं या हम कोई भी काम करते हैं उसको एक हम टाइटल देते हैं। तो सपोज़ अगर हम प्रेजेंटेशन बना रहे हैं तो हम यहाँ पे टाइटल लिख सकते हैं कि हम यहाँ पे इसको अगर देखिए तो यहाँ पे मैं यहाँ पे लिख सकती हूँ प्रेजेंटेशन करके। इसका एक और देखते हैं कि यहाँ पे अगर हम देखें, अगर हम टॉप पे अगर हमने इसको अपना यहाँ पर भी एक हमने दिया और इसको अगर हमने क्लिक करते हैं तो, और फिर यहाँ पर अगर हम क्लिक करें तो देखें, देखा आपने कि आपने यहाँ पर टाइप करा अपना, मान लीजिए आप जल्दी में काम कर रहे हो और आपने यहाँ पे नाम लिखा और यहाँ आप अपना एक उसको जो डॉक्स को नेम देना है वो रह गया, तो आप इसको हाईलाइट करके यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये आपका एक इस नाम से सेव हो जाएगा। तो ये मैंने दिखाया कि कैसे हम अपना एक प्लेन गूगल डॉक खोलकर और इसमें अब जो हमें अपना टाइप करना है, जो हमें अपने नोट्स बनाने, जो काम करना है, हम इस पे इजीली कर सकते हैं। तो ये एक मैंने दिखाया कि कैसे एक प्लेन डॉक्यूमेंट खोल के आप उसको नेम दे सकते हैं and you can start working here. अब जो मैंने एक आपके लिए सैंपल एक अपना प्रेजेंटेशन बना रखा है, इसके थ्रू हम ये समझेंगे कि हम इसमें कैसे इसका जो ये ऊपर हमारे ये टूल बॉक्स हैं, इनकी हेल्प से हम अपने जो कंटेंट है इसको एक अलाइन कर सकते हैं, इसमें हम डिफरेंस ला सकते हैं। तो आपको याद होगा जो मैंने जीमेल में अपने एक सेशन में आपको बताया था कि कैसे जब हम मेल अपना लिखते हैं, जब कंपोज करते हैं उसको, तो उसमें Alignment उसका जो एक आपका किस टाइप का font आप यूज कर सकते हैं, उसका साइज क्या हो सकता है, कैसे उसको कलर कर सकते हैं, सेम हमारा यहाँ पर भी ये एप्लीकेबल है। तो यहाँ देखिए जैसे आपका ये जो यहाँ देख रहे हैं आप, ये ये जो टूल बार है पूरा, ये ये हमें बताता है कौन सा font, और आप ये जानते हैं और अगर आप भूल गए हैं तो जो भी हमें डिफरेंस जिसमें लाना होता है उसको हमें हाईलाइट करना होता है। तो सपोज ये मेरा एक इंडिया के ऊपर प्रेजेंटेशन बना हुआ है, उसमें डिफरेंट उसकी कितनी स्टेट्स है, कितनी यूनियन टेरिटरीज है, स्टेट्स एंड कैपिटल्स के बारे में इस टाइप से एक अब मैंने अपना एक कुछ अपना वर्क करना है, मैंने इसमें यहाँ पे कंटेंट डाल दिया है। मैं चाहूँ यहाँ पे कॉपी, अगर मैं चाहूँ लिख सकती हूँ, उसको टाइप कर सकती हूँ, अदरवाइज कहीं मुझे कंटेंट मिल रहा है तो मैंने अगर उसको देखा किसी साइट पर, वहां से कॉपी पेस्ट कर लिया। और इसमें एक बहुत इजी रहता है जब हम अपना अलग विंडो नहीं खोल सकते, हम इंसर्ट कर सकते हैं। तो इंसर्ट का जब मैं एक सेशन लूंगी उसमें मैं आपको बताऊंगी कैसे हम बिना नई विंडो खोले इसी पर ही काम कर सकते हैं। लेकिन अभी हम बेसिक चीजें सीख रहे हैं।
तो सपोज करिए ये इंडिया, इसको मुझे आप मुझे font चेंज करना है, तो मैं यहाँ पे ये एरियल है, अब यहाँ पे देखिए आ गए डिफरेंट, ये हम लोग पहले भी देख चुके हैं। तो मुझे जो एक font मुझे चाहिए मैं उसको हाईलाइट कर दूंगी। और ये अब सपोज करें मुझे ये वाला font जो है ये मुझे पसंद आया, तो ये मैंने इस जो एक मुझे टाइटल अपना देना था वो मेरा एक आ गया यहाँ पर, वो उस font में आपका सामने it's visible. अब मुझे ये मुझे लग रहा है क्योंकि ये मेरा मेन टाइटल है तो इसका font size बड़ा होना चाहिए, तो बस मैंने इसको ही इंडिया को ही हाईलाइट करके और ये मैं font size यहाँ पर इंक्रीज कर सकती हूँ। सपोज मैंने 24 कर दिया, ठीक है, तो ये मेरा font size बड़ा हो गया। अब जैसा मैं चाहती हूँ कि ये, ये मेरा, अगर मैं इसको और बोल्ड करना चाहूँ तो मैं इसको और बोल्ड कर सकती हूँ, मैं आइटलाइज करना चाहूँ मैं आइटलाइज कर सकती हूँ, मुझे अंडरलाइन करना है तो मैंने इसको क्लिक करा, अंडरलाइन हो गया। इवन अगर मुझे कलर चेंज करना है तो ये मैंने text color करके, और मैं अगर ये चाहूँ तो मैं इसको जैसे मैंने ब्लू से इसको हाईलाइट कर दिया। तो यहाँ आप देखा आपने कि कैसे हमने जो हमारा डिफरेंट टाइप का font, उसका size, बोल्ड, आइटलाइज, अंडरलाइन, ये सब हमने करा। तो हमें जिसमें भी चेंज लाना है उसको बस हमें क्या करना है, हाईलाइट करना है। हाईलाइट करने के बाद ही उस पर चेंज आएगा। तो ये मैंने बोल्ड करना था, मैंने इसको बोल्ड कर दिया। मुझे अंडरलाइन करना है, मैंने इसको अंडरलाइन कर दिया। अब देखिए अगर मैं यहाँ पर मुझे इंट्रोडक्शन में चेंज करना है और मैं यहाँ पर इसका font मैं चूज कर रही हूँ, सपोज आपको हाईलाइट करने के लिए 30, देखिए चेंज हुआ नहीं हुआ, लेकिन मेरा देखिए कर्सर जो था उसके साइज में चेंज आ गया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप जो चेंज करना चाहते हैं उस चीज को पहले हाईलाइट करें और तब उसमें वो आप चेंज कर सकेंगे। और देखिए जब हम हाईलाइट करते हैं तो वो जो font size जो है वो विजिबल होता है। तो ये देखिए ये 12 है, ये इंट्रोडक्शन मेरा हाईलाइटेड है, ये 12 है। और यहाँ देखिए अगर मैं इंडिया को हाईलाइट करूं तो ये देखिए font size 24 और वो कौन सा font है ये भी विजिबल है। तो कभी अगर हमें जो अगर हमें कंटेंट मिला हुआ है और हमें ये पता करना है कि अच्छा ये तो इसका हमें बड़ा अच्छा एक साइज लग रहा है, बड़ा अच्छा font लग रहा है, ये कौन सा है, तो उतने कंटेंट को अगर हम हाईलाइट करें तो वो हमें देखिए ये एरियल है, तो हम हाईलाइट करके पता कर सकते हैं ये कौन सा font है और क्या उसका साइज है।
अब हम आगे चलते हैं और इसमें हाँ देखिए ऊपर बहुत चीजें विजिबल है, ये हाइपरलिंक है, ये भी मैं आने वाले सेशन में हाइपरलिंक का एक बताऊँगी, बहुत इंटरेस्टिंग है और कैसे उसको आगे यूज कर सकते हैं वो आने वाले सेशंस में सीखेंगे, लेकिन हमेशा पहले हम बेसिक चीजों पे ध्यान देते हैं। अब देखिए ये जो मेरा कंटेंट यहाँ पे मैंने एक लिखा हुआ है वो आप देख रहे हैं, वो यहाँ पे बड़ा एक अगर कहें सिस्टमेटिक नहीं है, एक फॉर्म में नहीं है, और यहाँ मुझे एक फॉर्म में लग रहा है और ये मुझे लग रहा है इधर मेरी स्पेस बेकार जा रही है और ये इस टाइप इधर की तरफ इंक्लाइंड है। तो ये क्यों है? क्योंकि ये जो यहाँ पे देखें ये हमारा अलाइनमेंट के सारे जो फोर एक मेजर्स हैं वो सामने हैं। तो ये मेरा जो है इसको मैं जब हाईलाइट कर रही हूँ, अब मैं पूरे इस कंटेंट की बात कर रही हूँ तो मैं पूरा हाईलाइट करूँगी। और ये देखिए ये मेरा है, ये राइट, ये देखिए नीचे लिख कर आ रहा है राइट अलाइन, तो ये राइट अलाइन है, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप इसको नहीं क्लिक कर रहे हैं तो देख यहाँ पे बता रहे हैं कंट्रोल शिफ्ट प्लस are अगर आप करेंगे तो आपका जो कंटेंट है वो राइट साइड मूव हो जाएगा। अब मुझे अगर सपोज ये मैं चाहती हूँ ये थोड़ा Left हैंड साइड हो, तो ये मेरा हाईलाइटेड है और मैंने ये Left अलाइन पर करा तो देखिए ये यहाँ पर शिफ्ट हो गया। अब मैं देखती हूँ अगर मुझे ये Left नहीं मुझे Center में चाहिए तो मैंने ये Center Alignment पे क्लिक करा, ये Center पे आ गया। तो इस टाइप से हम Left Right Center Alignment कर सकते हैं। लेकिन आप देखें कि हम जब भी अपने नोट्स बनाते हैं, इवन कॉपी में भी लिखते हैं, तो हमें बड़ा अच्छा लगता है कि हर चीज एक लाइन से हमारा क्या होता है, मार्जिन होता है जिससे हम लिखना स्टार्ट करते हैं और एक एंड तक हम अपने कंटेंट को लेकर जाते हैं। तो एक यूनिफॉर्म जो अगर होता है वो बड़ा एक हमें अच्छा लगता है देखने में। तो यहाँ पे अगर हमें ये पूरा यूनिफॉर्म करना है तो ये देखिए Justify, इसको क्लिक करा और ये पूरा आपका Justify हो गया। तो देखा आपने कि कैसे हम एक हाईलाइट करके अपने according left right centre align कर सकते हैं। इसके बाद हम देखते हैं अगर हमें लगता है कि हमारी लाइंस बहुत पास में हैं तो हम इसमें हम इसका भी मेजर चेंज कर सकते हैं। ये मेरा सिंगल मैंने हाईलाइट करा हुआ है, देखिए अगर हम 1.15 पे जाएँगे स्पेस क्रिएट हो गया, और अगर आगे जाएँगे 1.5 पे और क्रिएट हो गया। कोई कंटेंट है जिसपे आपको बहुत ज्यादा अगर स्पेस देनी है तो देखिए ये डबल हमने करा तो हमारा ये चेंज हो गया। तो हम इसमें अपना यहाँ पे ये देख रहे हैं आप ये लाइन स्पेसिंग वाला, इसको हम जब चूज करेंगे तो ये हमारा लाइन की स्पेसेस के बीच में डिफरेंस आ जाएगा। और अगर हमें लगता है ये हमारा कुछ ज़्यादा हो गया तो देख रहे हैं आप यहाँ पे अगर हम इवन अगर हमने ये अपना हाईलाइट हटा दिया और यहाँ पे ये अंडू करा तो ये हमारा पहला जो इससे पहली वाली स्टेज थी उसमें वो पहुँच गया। और ये हमारा देखिए, ये हमारा सारा ये टूल बार में बार में ये विजिबल है। और अगर हम चाहें तो यही सेम चीज जब अगर हम फॉर्मेट पर क्लिक करें तो यहाँ मैं और टेक्स्ट पर जाएँ तो देखिए सेम चीजें विजिबल है, bold, italic, underline, strike through का मैं आपको अभी नेक्स्ट सेशन में इसको बताऊँगी कि स्ट्राइक थ्रू का कैसे कर सकते हैं, उसका यूज क्या है वो मैं नेक्स्ट सेशन में बताऊँगी आपको। और इसके बाद हम देखते हैं कि यही हम फॉर्मेट पे जब Alignment एंड इंटेंट पर जा रहे हैं तो देखिए आपका Left, Center, Right, Justify, ये चारों हो गए। तो हमारे पास या तो ये सामने एक शॉर्टकट है या हम फॉर्मेट पे जाके हम इसको चूज कर सकते हैं। अब हम एक चीज इसमें देख रहे हैं, इंक्रीज इंडेंट और डिक्रीज इंडेंट। ये जो है ये देखिए ये यहाँ पर भी विजिबल है, सेम चीज। इसका क्या है, अगर हमें अपना जो कंटेंट है उसको हमें थोड़ा राइट साइड से, अगर हमें थोड़ा राइट साइड शिफ्ट करना है तो हमने देखिए हाईलाइट करा और राइट करा तो देख रहे हैं आप ये इस साइड में शिफ्ट हो गया। और अगर हमें थोड़ा Left चाहिए तो हमने इसको Left कर लिया। तो हमें अपना जब हम कोई चीज डेवलप कर रहे हैं तो उसमें हमें एक या तो हमारे पास इंस्ट्रक्शंस होते हैं या हमें कुछ और उसमें फंक्शंस डालने होते हैं, कुछ और हमें चाहिए होता है, तो इसके अकॉर्डिंग हम अपना font size, अपना जो एक Alignment है वो सब हम कर सकते हैं। तो आज के सेशन में हमने ये चीजें देखी। अगले सेशन में डॉक्स से रिलेटेड और चीजें डिस्कस करेंगे। तो अगले सेशन में फिर से मिलते हैं, तब तक जो मैंने अभी सिखाया उसकी प्रैक्टिस करें। बाय।